प्लो मित्रों जैमाता जी मित्रों आज 6 जनवरी सोमवार का दन है ऐसे में कुम्बरासी वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन वेपार करियर उनसे जड़े बहुत सारे ऐसे पहलूओं के बारे में आपको बताएंगे जो कि आपके आने वाले दनों को बैतर बनाने में काफी लाबकारी सिद्ध होंगे मित्रों जोतिस सास्त्र के अनुसार या सोमवार कुम्बरासी वालों के लिए काफी लाबकारी रहने वाला है आपके द्वारा बनाई गई रनीती आपको काफी अच्छे परिणामों की फ्राप्ति करवाएगी आपके व्यवसा इसके लिए क्या करें क्या करें क्या क्या कहते हैं आपको बताएंगे आपके जीबन में कौन विस्तार से वीडियो को आखरी तक देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवस्य कर लें ताकि रोजान आरासी फल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दुनों को बैतर बना सकें मित्रों कुम्भरासी के जातकों को बताना चाहूंगा कि आज आपके भागे और करम का अदबुत मेल हो रहा है जिसकी वज़ा से एक अदबुत सहियोग बन रहा है जिनसे कि आप अपने कारिशेत्र में सफलता हासिल कर सकते हो आपके पुर्व के लंबित कार यानि कि आपके जो भी पहले रुके वे कारे थे वो आज गती पगड़ सकते हैं किसी महिला मित्र के सहियोग मिलने के कारण आप उन्नती प्राफ्त कर सकते हो शंतान से आपको सुख मिलेगा यदि आप किसी परतियोगिता चिक्षा परतियोगिता में हिस्सा ले रहे हैं तो भागे और अच्छे परिणामों की प्राप्ति करना चाहते थे आपके सैलरी बढोत्री या फिर पदुनती की राह देख रहे थे तो ऐसे में आज का दिन आपके लिए काफी खुशियों से भरा रहेगा आपके जीवन में इन सभी सुक सुमिदाओं की बढोत्री हो सकेगी भागे तथा आपके परियास के कारण आप एक बेहतर परिवर्तन करने में समर्थ रहोगे पारिवारिक जीवन आपका यतावत रहने वाला है आज आपको बहुत सारे विकास दिखाई देंगे व्यवसाय में विर्दी और व्यपार में बढ़ोत्री के काची अच्छे अच्छर दिखा रहे हैं आर्थी ग्रूप से आप सुरक्षित रहेंगे आप कुछ ठोंस कदम भी उठा सकते हैं जिससे आपकी वित्य विर्दी की संभावनाय बढ़ रही हैं आप भोतिक सुख सुधाओं पर पैसे खर्च कर सकते हैं नई नोकरी की तलास करने वालों को अपने परियास ज परूर पूरी होंगी और आपको एक अच्छी सैलरी वाली जौब मिल सकेगी जिनसे की आप अपनी बढ़ोतरी अपने सुक्स विर्दाओं की सभी एक्छाओं की पूर्ती कर सकोगे आज आपका आत्म विश्वास और साहाच चरम सिकर पर रहेगा राजनितिक्या समाजी का पर आपको सम्मान मिलेगा कुछ नई जिम्मेदार यां भी मिल सकेगी आप जटिल समस्याओं का समधान डून सकोगे वित्यमे किये प्रिया स्वान्चित परिनाम देंगे पुराना भुकतान भी आपको मिल सकेगा परतिधंदू और परतियोगी आपको नुकसान नहीं पह कारम भी आज हो सकता है अगर आप एकल जीवन या फिर आप अपने जीवन में अभी तक सिंगल हो तो आपको अपने प्रेम का आज परस्ताव मिल सकता है आज आप अपने परिवार के साथ आनंद और मोजमस्त युक्त समय वैतित कर सकोगे आज कुंबरासी के जात्कों को कि जो महिलाएं किसी कारी शेतर से जुड़ी है अपना निजी वैवसाय निजी वैपार या फिर किसी अन्य कारी शेतर में कारी करती है उनको आज काफी अच्छी सफलता मिल सकेगी आज आप किसी नए प्रोजेक्ट नए असाइनमेंट पर काम कर तकते हैं आपके जो भी सह निती तथा काम को एक बहतर तरीके से एक नए अंदाच्चे करने के लिए आपको सम्मानित भी किया जा सकता है परन्तु किसी पुरानी बात को लेकर सहयोगियों से बहस हो सकती है अता सावधानी से काम लेकर विवादों को दूर करने का प्रियास करें निजी जीवन में कुछ परिसानिया भी रह सकती है बैतर होगा आप अपने जीवन साती के सोच को समझने का प्रियास करें खान पान पर भी आपको सयम भरतने की जरूरत है प्रेम सम्मंदों के संदर्व में आज का दिन काफी अनुकूल रहने वाला है लेकिन आप अपनी असंतान के सिक्षा को लेकर चिंतित रह सकते हैं वैवसाइक संदर्व में नए वैपार सम्मंदों का सोधों को अंतिम रूप देने के लिए आज का दिन काफी अनुकूल अवधियों को ला रहा है कारे सम्मंदी यात्राएं और सहयोग आने वाले महीनों में सकरात्मक परिनाम देंगे आप में से कुछ महत्पून लोगों से समपर्क अस्ताफित कर सकते हो और अपने आपको और अधिक प्रभाव साली बना सकते हो प्रेम चमंदों के मामले में आप काफी भागय साली रहेंगे विवाहित जातकों के लिए आवेक के कारण जीवन साती के साथ अनवन हो सकता है स्वास्त बिना किसी बड़ी चिंता के कमावेस ठीक रहेगा आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने विवाहित जीवन में पती हो या पतनी अपने गुशे पर थोड़ा कंट्रोल करें नहीं तो आपके रिष्टे तूट सकते हैं और यहां तक कि आपके ग्रगोचे जैसे संकेत कर रहे हैं आपके डिवोस तक का यहां पे मुद्दा आ सकता है ऐसे में आपको सावधान और सतरखू कर रहने की जरूरत है मित्रों कुमबरासी के जातकों को बताना चाहूंगा कि यदि आप अपना स्वेंग का व्यवसाई व्यपार कर रहे हैं और साजेदारी में प्रवेश करना चाहते हैं तो उसके लिए आज कसमें काफी अच्छा है जो बविस में आपके लिए काफी लाबकारी रहेगा अगर आप नौकरी के लिए परच्छा या परत्यूग्या या फिर साक्षातकार में उपस्तित हो रहे हैं तो आपको सफलताएं मिलेंगी सामाजी गति विदियो में आपकी रूची बढ़ेगी परिवार में कोई धार्मिक समारो या अन्य कोई उत्सव मनाया जा सकता है लंबी दूरी की यात्राएं फायदेमंद सावित होंगे आप चुक और सांती रहने वाले हैं विवायोग्य संतान का रिष्टा भी पक्का हो सकता है मित्रों आज आपके नए संपर्क बनाने का एक अनुकूल समय है पूर्व के चले आ रहे प्रेम समंद और परिपक होंगे कुछ जात्रों के जीवन में प्रेम आज दस्तक दे सकता है किसी बात को लेकर पारिवारिक समंदों में खटास पैदा ना होने दें तथा एक दूसरे की भावनाओं को समझने का प्रियास करें और जो भी मनमुटाव हैं उन्हें दूर करके अपने रिष्टों को मजबूत बनाने का प्रियास करें विवाहित जोडे अपने जीवन में काफी अच्छे सुक और समरिद्यों को प्राप्त कर सकोगे आप मेंसे कुछ संतान के विकास और खुशी का आनन्द ले सकेंगे आप आज बेहत प्रसंद रहेंगे हसमुक रहेंगे आपके पास कई अच्छे अवसर होंगे आप अपने वरिष्टों से एहसान प्राप्त कर सकते हो आपका करियर और वितिय इस्तिती में काफी सुधार संबब है प्रेमियों के लिए सुखत समय रहेगा आप महत्पूर्ण लोगों के साथ नए संबंदों को अस्तापित करने में काफी अच्छा रहेंगे आपका पारिवारिक जीवन खुशाल और आनंद में रहेगा आपका स्वास्त भी सुब रहेगा निवेश परियासों के लिए दिन परिपक है जो आपकी आर्तिकिस्टिती को बहतरी की और ले जा रहा है वितिय परिणाम उमीद से आपको जादा मिल सकते हैं सोच समझ कर निवेश करना आज आपके लिए फादिमन रहेगा अगर आप निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो वो भी आपके लिए ठीक रहने वाला है यदि आपका पैत्रिक संपत्ति के संबंद में कोई संगर से चल रहा है तो आपको परियास करना होगा इससे आपके सुहाद प्रुवक्हल निकाले में आपका फिसफल रहेंगे काम से सम्मंदित यात्राएं पर आज आप अमल कर सकते हैं जिससे नए राष्टे खुलेंगे कुल मिलाकर आपका स्वास्त ठीक रहेगा आप अपने आखों का विसेश रूप से ध्यान रखें बच्चे बहुत अच्छा करेंगे आप उन पर गर्व भी कर सकोगे परिवारिक परिवेस आनंद में रहने वाला है आपके अगर मा के स्वास्त को लेकर चिंता बन रही है आपके मा की स्वास्त थोड़ी परेसान कर रही है तो ऐसे में आपको अपने मा को किसी अच्छे चिकित सियसला की जरूरत जरूर रहने वाली है किन्तु बहुती समरिद्धी की इस्थि बहुती फादयमंद रहेगी आपको बिबिन्द सरूतों से लाब होगा आपके कुछ सत्रू मित्र के रूप में आपके घर में रह सकते हैं लेकिन आप उन्हें नियंत्रिन करने में काफे सक्षम रहेंगे आपके पेशिवर छित्र में आपको फ्रसंसा मिलेगी सामाजी ग्रूप से आप अधिक लोगप्रिय अताहां सिल कर सकोगे आपके पास नए अधिगरन हो सकते हैं जो आपको खुश करने वाले हैं मित्रों कुम्बरासी के मजदूरों को बताना चाहूंगा कि आज आपको काफी अच्छे परिणामों के प्राप्ति होगे आज आप कार्यों को बहतर तरीके से करने में काफी सफल रहेंगे आपको कठोर परिश्रम के द्वारा अपने लक्ष की प्राप्ति कर सकोगे आपको अपने वैवसाइक प्रियोजनाओं को अंतिम रूप देने का समय आ चुका है आपके द्वारा बनाई गई योजनाओं काफि सफल रहेंगी आप अपने काम और परिवार सम्मंदों के बीच किसी भी तरह का मदभेत न करें आपको अपने समय और संसाधनों को सही और सटी ग्रूप से ढंग से आपको गुजारने होंगे प्रेम सम्मंद आपके मदूर रहेंगे आपको अपने बच्चों के स्वास्त के मामले में अत्रिक्त सावधान या बरतने की जरूरत है कुम्बर 80 के जातकों को बताना चाहूंगा कि आज का ये दिन आपके जीवन की रूप रेखा वजल सकता है आप बेहत प्रसन रहेंगे और सभी सिंताओं से मुक्त रहेंगे परिवार में चल रही पारिवारी कलेश दूर होने वाले हैं कुम्बर 80 के जातकों को बताना चाहूंगा कि आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमा तादी अवस्त लिखें आपका दिन सुभ हो मंगल कारी हो